Hello students, myself मेघना मिस। कल मैंने आपको स्टैंडर्ड सिक्स का जन्मदिन यह लेसन सिखाया था। उसका आगे आ, आगे का भाग अब हम देखते हैं। बबलू जो था वो बहुत शरारती था। यहाँ तक मैंने आपको बताया था कि वो हर एक चीज़ में, यानी पानी वेस्ट करना, बिजली वेस्ट करना, किसी की बात नहीं सुननी, ये सब करता था। उसको सुधारने के लिए उसके माँ बाप भी उसके पीछे लगे थे, लेकिन वो सुधरने का नाम नहीं ले रहा था। एक दिन क्या हुआ, शीला मौसी जो थी उसकी बेटी पूजा का जन्मदिन था। उन्होंने सब सबको खाने पे बुलाया था। शाम को सब उन उनके यहाँ पहुँच गए, पर बबलू को वहाँ पसरा पसरा सन्नाटा देख बड़ा आश्चर्य हुआ। यानी शीला मौसी जो थी वो बबलू की मौसी थी। वहाँ पे पूजा का जन्मदिन था। वहाँ पे बबलू के माँ बाप भी आए थे और आजू बाजू के जो छोटे बच्चे थे वहाँ भी वो भी आए थे। बबलू भी आया था। बबलू ने एकदम सन्नाटा देखा, यानी गहरी शांति देखी और वो देखने के बाद वो आश्चर्य हो गया। मेज पर भोजन लगा हुआ था, गुब्बारे और रंगीन झालर भी सजी हुई थी, पर कमरे में बिजली और रोशनी नहीं थी। क्या हुआ था, हर जगह पे यानी पूरे कमरे में क्या था, अंधेरा फैला हुआ था। कूलर और पंखा भी नहीं चल रहे थे। केवल दो मोमबत्तियाँ का धीमी आंच का प्रकाश फैला हुआ था। दो मोमबत्तियाँ यानी हॉल में उन्होंने दो मोमबत्तियाँ यानी शीला मौसी ने लगाई थी। सब गर्मी से परेशान नजर आ रहे थे। गर्मी का मौसम था बच्चों, तो ऑब्वियसली गर्मी से सब वहाँ पे परेशान हो गए थे कि कब लाइट आएगी और कब कूलर और फैन चलेगा, लेकिन लाइट आने का नाम नहीं ले रही थी। शीला मौसी ने बताया, गर्मी बढ़ जाने से बाहर तमाम जगहों पर बिजली का भार बढ़ गया है। क्या बढ़ गया है? बिजली का भार मीन्स क्या है, लोड शेडिंग बढ़ गई है, अच्छी बढ़ गई है। इसलिए कंपनी ने अपने यहाँ भी आज से कटौती शुरू शुरू कर दी है। कटौती यानी दो या तीन घंटे के लिए बिजली जाना, इसको बोलते हैं बिजली की कटौती। आज कॉलोनी कॉलोनी के इस ब्लॉक में कटौती हुई है। इस ब्लॉक में यानी सेक्शन वाइज जो है वो कटौती होती है। एक सेक्शन में एक ही लाइन के जो घर है उस उसी के लाइन के कटौती होती है, फिर दूसरे सेक्शन से दूसरी लाइन की कटौती होती है। यानी एट ए टाइम पूरे जो बोलते हैं ना कि गांव की लाइन नहीं जाती है। हर एक इसमें क्या करते हैं, पार्ट बांटे दिए जाते हैं कि इसमें आज करना है, कल इसमें करना है। वैसे ही आज किसकी, शीला मौसी की इधर की बिजली की कटौती हो रही थी। फिर बारी बारी दूसरे ब्लॉक में कटौती करेंगे। इससे क्या हम पूजा का जन्मदिन तो हंस खुशी हंसी खुशी मनाएंगे। बिजली गई तो गई, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे शीला मौसी का मानना था। वो बोल रहे थे कि पूजा का जन्मदिन तो होने ही वाला है। फिर पूजा की माँ ने आरती और मिठाई बांटी। क्या की? पूजा की आरती की और मिठाई बांटी। हैप्पी बर्थडे के सॉन्ग गाए गए और धमा चौकड़ी के बीच बच्चों ने गुब्बारे फोड़े। धमा चौकड़ी यानी धूम मचाना, मस्ती करना और ट्रॉफियाँ भी बांटी। कुछ देर तक सब क्या हो गए? गर्मी को जैसे भूल गए। फिर थोड़ी देर में शीला मौसी बोली, अच्छा बच्चों, अब मस्ती बंद करो, धमा चौकड़ी जो है वो बंद करो, सब खाना, सबका खाना लग गया है, आओ जल्दी करो। यानी क्या है, मेज पे यानी टेबल पे क्या है, सबका खाना उन्होंने लगा दिया था। किसने? शीला मौसी ने। सब खाने की मेज पर पहुंच गए। इस बीच बबलू को बहुत ज़ोरों से प्यास लग गई, मगर शायद पानी न होने से सभी के गिलास आधे ही भरे हुए थे। क्या हो गए थे? आधे आधे ही गिलास वहाँ पे भरे हुए थे। जितना गिलास गिलास में पानी था वो बबलू क्या है, एक घोट में ही पी गया, लेकिन उसकी जो प्यास थी वो कम नहीं हुई। फिर भी उसने दो चार कोर भीतर जाने दिए, यानी उसने खाना चालू कर दिया। और खाना चालू करने के बाद उसने क्या किया, उसकी प्यास जो थी वो और बढ़ गई। गर्मी अलग परेशान कर रही थी, वह पानी पानी चिल्लाने लगा, लेकिन पानी का जग खाली ही पड़ा था। क्या हो गया था, पानी का जग था वो भी खाली पड़ा था, ऊपर से बिजली नहीं आ रही थी, ऊपर से कूलर नहीं था। बबलू बहुत परेशान हो गया और बबलू के साथ साथ बाकी जो थे वहाँ के वो भी परेशान हो गए। आगे का लेसन नेक्स्ट लेक्चर में सिखाती हूँ। Okay, bye bye.